नमस्कार साथियों, कैसे हो आप सभी लोग। मैं हूं अभिनव तुषांशु पांडे और Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। हम बातें क्या कर रहे थे, इससे पहले मैं आपको याद दिला दूं कि Abhipsa की ओर से भौतिकी की परीक्षा की तैयारी के लिए एग्जाम सीरीज <coughs> चल रही है। यहाँ पर हमारे एप्लीकेशन में ये आपको एग्जाम सीरीज मिशन 2023 के नाम से दिखाई देगा। आप हमारे एप्लीकेशन से अगर जो है ये वीडियोस देखते हैं तो आपको यहाँ पर माइंड मैप, शॉर्ट नोट्स जैसे एडिशनल कंटेंट भी मिलते हैं। तो चलिए आज की चर्चा क्या है, PYQ यानी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। हम लोगों ने सभी दीर्घोत्तरीय प्रश्न देख लिए हैं, अब हम लघुत्तरीय प्रश्नों की ओर बढ़ रहे हैं। <coughs> आइए देखते हैं, हमारा पहला प्रश्न है, दो तार हैं जिसमें I2 और I1 धारा प्रवाहित हो रही है, एक दूसरे के समांतर d दूरी पर रखे हुए हैं। दूसरे तार की प्रति इकाई लंबाई पर लगने वाले बल के लिए व्यंजक ज्ञात कीजिए और यह कब आकर्षण बल होगा और कब प्रति-। तो चलिए हम जो है कल्पना करते हैं कि हमारे पास में दो तार हैं। इन दो तारों के लिए हम लोगों ने यहाँ पर लगा लिया, ये इसमें से धारा प्रवाहित I1 हो रहा है और यहाँ से जो है इसमें धारा प्रवाहित I2 हो रही है। इन दोनों के बीच में जो दूरी है, लंबवत दूरी, ये d दूरी पर स्थित है। अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर एक छोटा सा करंट एलिमेंट काट लेंगे, यहाँ पर ये dl काट लेंगे और इस छोटे से करंट एलिमेंट dl के लिए बिंदु P पर विद्युत क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालने का प्रयास करेंगे। <coughs> हमें एम्पियर के परिपथीय नियम का के बारे में जानकारी है और एम्पियर का परिपथीय नियम क्या कहता है, एम्पियर का परिपथीय नियम क्या कहता है कि close integral B dot D L, close integral B dot D L बराबर म्यू जीरो आई, क्योंकि यहाँ पर जो है धारा प्रवाहित I1 हो रहा है इसलिए म्यू जीरो I one हो जाएगा और यहाँ से dl का जो है जो फुल लेंथ जो है वो dl का L हो जाएगा, तो B बराबर हो जाएगा mu zero I one divided by L. इस तरीके से जो है हमको यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता पता चल गई। ये चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता पता चल जाने के बाद में हमें यहाँ पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा निकालनी है। तो ये जो हो गया चुंबकीय क्षेत्र, हम जो है अपने बाएं हाथ दाएं हाथ के नियम का उपयोग करेंगे। यहाँ हम तार को इस प्रकार पकड़ेंगे कि हमारा अंगूठा धारा प्रवाह की दिशा में हो और जब हम अपनी उंगलियों को बंद करने का प्रयास करेंगे तो हमें चुंबकीय क्षेत्र की दिशा पता चल जाएगी। मतलब ये बी जो चुंबकीय क्षेत्र है वो अंदर की ओर जा रहा है। एक बार ये पता चल जाए, इसके बाद में हम बल निकालने का प्रयास करेंगे। F का मान क्या होता है, I L B sine theta या फिर जो है I L B I L cross B. तो यहाँ पर जो है देखेंगे हम, ये आई जो है इस धारा में इस तार में प्रवाहित धारा के बारे में है, इसलिए आई टू हो जाएगा और हमें मिल जाएगा आई टू एल। अच्छा बी बी का मान जो है हमको पता है म्यू ज़ीरो I one और यहाँ पर बटा एल हो जाएगा और यहाँ साइन थीटा, ठीक है। अब हम क्या देखते हैं कि ये एल और ये एल कट जाता है और हाँ अच्छा यहाँ पर जो है टू पाई भी आना चाहिए, टू पाई। तो यहाँ पर जो है हमको पता चलता है कि F का मान हो जाएगा F बराबर mu zero by four pi, ठीक है, म्यू ज़ीरो बाई यहाँ हमको टू पाई यहाँ मिलेगा, mu zero by two pi L. तो mu zero by four pi into two I one I two बटा, ठीक है, और I two I I one I two बटा आर. तो यहाँ पर जो है हमको एफ का मान मिल गया mu zero by four pi बटा two I one I two बटा आर, और यहाँ पर आर इन दोनों के बीच की दूरी है। अब हमको ये जानना है कि यहाँ से जो है हम आ, एम्पियर, एक एम्पियर धारा को किस प्रकार से परिभाषित कर सकते हैं। तो हम देखते हैं कि यदि दोनों तारों में एक बराबर धारा प्रवाहित हो रही हो तो लगने वाले बल का मान हो जाएगा, और दोनों के बीच की दूरी आर बराबर एक मीटर हो तो लगने वाले बल का मान हो जाएगा दो गुणा दस की घात ऋण सात न्यूटन। और इस प्रकार से हम, हम इन दोनों के बीच में लगने वाले बल के द्वारा इनमें प्रवाहित धारा के मान को परिभाषित कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। आगे और भी प्रश्न हैं जिसके, जिसके बारे में हमें डिस्कस करना है। मिलते हैं अगले वीडियो में, और तब तक के लिए धन्यवाद।